हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में बहुत ही टेस्टी पराठे की रेसिपी शेयर करूंगी, जो आपको और आपके घर में सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाए हैं मैंने। तो यहाँ पे मैंने पनीर लिया था। पनीर को मैंने थोड़ा सा मतलब ग्रेट कर लिया है। आप इसे तोड़कर भी ले सकते हैं, अच्छे से बारीक सा कर लें, हाथों से ही अच्छे से हो जाता है। उसके बाद हम इसमें मसाले मिलाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड कर रहे हैं लाल मिर्च का पाउडर, और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा किचन किंग गरम मसाला। आप गरम मसाला किचन किंग ऐड करके देखना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप जो भी गरम मसाला खाते हैं उसको भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ये लिया है आमचूर पाउडर, और थोड़ा सा मैंने लिया है चाट मसाला, और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इन सब चीज़ों को हमें सिर्फ इसमें मिक्स करना है और टेस्ट के हिसाब से ऐड कर देंगे इसमें नमक। तो आप सारी चीज़ों को अच्छे से कर लिया है मिक्स। उसके बाद कटा हुआ बारीक हरा धनिया, हरा धनिया का टेस्ट फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं। तो उसके बाद मैंने आटा, थोड़ा सा आटा, आप छोटा बड़ा पराठा जो भी बना रहे हैं बेल कर। अब इसे में हमें भरना है पनीर का मसाला, और मसाला हमें उतना भरना है कि जितना आपका आटा है उससे कम नहीं भरना है। ये इसका मतलब पराठे का टेस्ट बढ़ाने का सबसे बेस्ट तरीका रहता है कि आप उतना ही मसाला लें जितना आपका आटा है। अब इस पर सूखा आटा लगाकर अच्छे से इसे बेल लेते हैं। तो थोड़ा इसे मोटा ही रखें, ज़्यादा पतला ना करें पराठे को। अगर आप ज़्यादा पतला कर दोगे तो फिर पनीर का टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने बेल कर तैयार कर लिए हैं अपने चार से पाँच पराठे मुझे बनाने थे, सारे मैंने इकट्ठा ही बेल लिए हैं। अब हम सेक लेते हैं पराठे को, और इसके बाद आपको सेकना अच्छे तरीके से ही पराठे को, तभी पराठे का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। पहले आपको दोनों साइड से अच्छे से पकाना है पराठे को। घी ऑयल लगाने से पहले आप हमेशा दोनों साइड से अच्छे से पकाने के बाद ही लगाओगे तो आपके पराठे एकदम क्रिस्पी और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर इस तरीके से ही अपने पराठे बनाएं। तो यहाँ पे मैंने देसी घी लगा लिया, देसी घी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है पराठे में, तो आप ऑयल भी लगा सकते हैं। अब हमें दोनों साइड में अच्छे से लगाने के बाद सेकना है पराठे को। और यहाँ पे मैंने ये देखिए एकदम फूले फूले पराठे बनके हमारे तैयार हो रहे हैं, और खाने में आप ये पराठे बहुत टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स। आप ज़रूर इसे ट्राई करें। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी इस पराठे को दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं ये पराठे। और इतना हेल्दी पराठा हो जाता है, पनीर तो वैसे भी हेल्दी ही होता है, आप सबको पता है। उसके बाद आप इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक लें। आप इसे हरी चटनी सॉस जिसे भी खाना चाहते हैं खा सकते हैं। तो मैंने आप इसका यही है कि आप मसाला इसमें उतना ही भरें जितना आपका आटा है। ये टिप्स आप ज़रूर फॉलो करें और आप इसे मेरे तरीके से एक बार ज़रूर से ट्राई करें। आप में से कौन-कौन इस तरीके से बनाता है कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये पराठा बनाने की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाएं। Thanks for watching.